हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज का जो टॉपिक है ये एक फाइनेंशियल अवेयरनेस को लेके है। फाइनेंशियल अवेयरनेस में क्या प्रॉब्लम आ रही है? कॉन्फिडेंस वाइल हैंडलिंग मनी। जब हमें कॉन्फिडेंस कम हो जाता है कि हम अपने पैसे को कैसे हैंडल करें, तो ये प्रॉब्लम जो है ये आम लोगों में देखने को मिली है। क्योंकि हमारे चंडीगढ़ के आसपास लोगों को सौ सौ करोड़ रुपया ज़मीनों का मिला लैंड कंपनसेशन के तौर पर, और लैंड पूलिंग में उससे भी सौ सौ करोड़ से भी कईयों को तो ज़्यादा मिल गया। मेरे को याद है 2005 और 6 में किसी पार्टी के पास बनूड़ में एक ज़मीन थी जिसकी 22 करोड़ रुपए कीमत लग रही थी। तब 22 करोड़ रुपए बहुत ज़्यादा होता था, तो 22 करोड़ रुपए कीमत लग रही थी, तो वो बंदे प्रॉपर्टी एजेंट थे जो पार्टी के पास जाते थे कि हमें ये डील करवा कर लो, क्योंकि हर आदमी को कमीशन का लालच रहता था। एक परसेंट कमीशन भी बाईस लाख रुपए बनती है और दूसरी तरफ से यदि मिल जाए तो चौतालीस लाख रुपया, मतलब बड़ी बहुत हैंडसम अमाउंट थी ये। लेकिन वो बंदा जो जिसका जो मालिक था ज़मीन का, वो कहता मैं बेच तो दूँ, मैं पैसे को घर कैसे लेके आऊँगा, आगे पैसे को साइकिल में रिसाइकल कैसे करूँगा। उसके पास पूरे परिवार के पास कोई आदमी ऐसा नहीं था जो उस 22 करोड़ रुपए को आगे बढ़ा सके। दोस्तों आप देख रहे हैं हमारे इंडिया में ही कितने बड़े बिजनेसमैन हैं, कॉरपोरेट घराने हैं जो अपने पैसे को किस तरीके से बढ़ा रहे हैं, मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं। इसी तरीके से ये जो मैंने आज लिखा है money is excellent servant but a bad master, और दूसरी लिखी है money is a restive horse. Money is excellent servant कब है आपका? जब आप पैसे को काम पे लगाते हो। यदि आपका नौकर आपके सोफे पे बैठ जाएगा आके, आप वाली कुर्सी पे बैठ जाएगा, ऑफिस वाली चेयर पे, एग्जीक्यूटिव चेयर पे बैठ जाएगा, तो वो आपका काम नहीं करेगा, आपके लिए और प्रॉब्लम खड़ी करेगा। इसीलिए उसको जब तक हम काम के ऊपर, सही काम के ऊपर नहीं लगाते, तब तक उससे हम रिजल्ट नहीं ले सकते। इसी तरीके से ये पैसा है जो money is excellent servant but a bad master, पैसे को हमें अच्छे तरीके से लगाना है कहीं, इसको इससे काम लेना है। यदि हम इससे काम लेने में कामयाब हो जाते हैं तो ये बढ़ता चला जाता है। नहीं तो Punjabi में एक कहावत है, अकलां बाजों खूह खाली। खूह खाली का मतलब है भी कुएं भरे हुए नोटों के कुएं ये भी खाली हो जाते हैं जब बंदे को अकल ना हो। अकल का मतलब उसको अवेयरनेस ना हो, वो बंदा इंटेलिजेंट ना हो, बंदा विजिलेंट ना हो, मतलब जितना मर्जी पैसा आ जाए। तो इस तरीके से उसमें और मतलब ये पैसे को जो हमने काम पे लगाना ये बहुत ज़रूरी है। दूसरा मैंने लिखा है money is a restive horse.
पैसा एक बहुत ही ताकत और ज़िद्दी घोड़ा है, लेकिन यदि आपको वो चलाना नहीं आता तो आपके लिए बेकार है वो। आपके घर पे कोई घोड़ा बांध के चला जाए कि लो जी ये आपको मैंने गिफ्ट दिया है और आपको चलाना आता नहीं, तो आप उसका खर्चा उठाओगे, बल्कि वो आपका नुकसान करेगा, आप उसकी राइडिंग का जो रोमांच है वो नहीं ले सकोगे। इसी तरीके से मैं यही जो दोनों बातों के लिए आज मैंने ये वीडियो <clears throat> आपके लिए मतलब सेलेक्ट की है। हमारे मोहाली के आसपास 100 करोड़ से भी ज़्यादा, 200-300 करोड़ में पड़ा है, लेकिन आगे वो कैसे हैंडल करना है वो उनको नहीं आ रहा। तो हुआ हो क्या रहा है, जो पुराने बंदे हैं जिनके पास ये पैसा आ गया, कोई दूध बेच रहा है, कोई और कोई छोटे मोटे काम कर रहा है, कोई और कर रहा है। कईयों को तो मतलब पैसा आया, पैसा कईयों ने घरों पर लगा दिया, कईयों ने बड़ी बड़ी गाड़ी ले ली, पैसे को ही ख़त्म कर लिया। काफ़ी परिवार ऐसे हैं जिन्होंने करोड़ों की ज़मीन बेच के अपने अमीर होने के चक्कर में, अमीर दिखने के चक्कर में ही पैसा ख़राब कर दिया। एक गांव है यहाँ पर, वहाँ 80 गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ आई थी और आज कहते 5 या 6 गाड़ियाँ ही रह गई हैं, तकरीबन सारी गाड़ियाँ बिक गई हैं, सारा पैसा ख़त्म हो गया उनका। तो इसी तरीके से यही बात मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ, यदि आपके पास 100 करोड़ है, 50 करोड़ है, 10 करोड़ है, चाहे आपके पास 5 लाख है, आप पैसे को प्रॉपर तरीके से मैनेज कर लोगे तो आपको परेशानी नहीं आएगी, नहीं तो आपके लिए ये वो घोड़ा बांधने के बराबर हो जाएगा, जो उसको चने तो आपने देने ही देने खाने के लिए, हरा चारा भी देना उसको, और उसकी लिद भी उठानी पड़ेगी आपको। फ़ायदा कोई भी नहीं है उसका, क्यों? आपको चलाना नहीं आता। आपने ये दोनों काम सीखने हैं, पैसे पैसे को काम पे कैसे लगाना है, पैसे को कंट्रोल कैसे करना है। जिस आदमी को घोड़ा चलाना आता है वो जलंधर ले जाए, अमृतसर ले जाए, दिल्ली ले जाए, जहाँ मर्जी ले जा सकता है। जिसको नहीं चलाना आता उसके लिए लाइबिलिटी है। तो आपने अपने पैसे को लाइबिलिटी साबित नहीं करना, इसलिए बहुत ही ध्यान से ये काम करना है। मेरे पास अभी आते हैं लोग, आते हैं मतलब कि हमने, हमारे पास पैसे इतने हैं जी, क्या करें कैसे ना करें। कॉन्फिडेंस भी नहीं बनना उनका कि हम क्या करें। किसी को करोड़ रुपया करें नुकसान हो जाए, हो रहा है जी, किसी को कुछ हो रहा है, लेकिन हैंडलिंग जो मैन मनी हैंडलिंग पावर है वो उनके पास नहीं है, वो आपको सीखनी पड़ेगी। यदि आप आपके घर पे करोड़ रुपए की गाड़ी खड़ी है, आपको चलानी नहीं आती, रात को आपका पेशेंट कोई बीमार हो जाता है तो उसको हॉस्पिटल तक ले जाने के लिए आप वो गाड़ी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो वो करोड़ रुपए गाड़ी का कोई फ़ायदा नहीं। इसी तरीके से ये जो आपके पास पैसा पड़ा है इसका कोई फ़ायदा नहीं, अकाउंट में पड़ा है। जैसे पहले वहाँ पर आप, जैसे पहले भी आपके पास पैसा नहीं था, अब आपके पास पैसा पड़ा है, नुकसान क्या हो रहा है कि कईयों ने अपने इस पैसे को देख के अपने खर्चे बढ़ा लिए हैं। बड़ी बड़ी गाड़ियाँ पचास पचास लाख की गाड़ियाँ रख ली हैं, करोड़ करोड़ रुपए की गाड़ियाँ रख ली हैं, और अपना जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो इतना मतलब लेविश कर लिया है कि उसमें उनको बहुत दिक्कत आ रही है। उसको मेंटेन करने में उनको लाखों रुपए लग रही हैं। तो हमने पैसे को आगे लेके जाना है, पैसे की विरासत को बढ़ाना है। मैंने, मैं पहले भी वीडियो में बोला हूँ कि अपने पैसे की शादी करो, अपने पैसे का ब्याह करो, ताकि वो अपनी जो जनरेशन है उसको आगे चला सके। दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि इस वीडियो का टॉपिक आपको समझ आएगा, और कोई वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना। कमेंट बॉक्स में अपना सवाल कोई रख सकते हो। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो। बहुत जल्द मिल रहा हूँ एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखो, अपनी फाइनेंशियल अवेयरनेस, फाइनेंशियल इंटेलिजेंस बढ़ाते रहो। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा India. Thank you very much.